हेलो फ्रेंड्स मैं अभी लाश्या आज कच्चे केले की चिप्स बनाने वाली हूँ बच्चे आज कल कुरकुरे और क्रैक्स खाना चाहते हैं मार्केट के बने हुए चिप्स बच्चों को बहुत नुकसान देते हैं इसलिए आप ये चिप्स घर में बना सकती हैं बहुत ही आसान ने बनाना और भर के एक डब्बे में रख लें जब बच्चों को खाना हो उन्हें खिलाए और जब आपकी इक्षा हो आप खाएं आए देखते हैं इसको बनाने की रेसिपी हमने कच्चे केले लेके धोके अच्छे से टौबल से पोच लिया है इसके बाद साइड से उन्हें नाइफ से कट करें और केले में तीन चार ऐसे चीरा लगाएं निशान लगाएं नाइफ से लेकिन केले को टच ना हो सिर्फ छिलके पे निशान लगाना है आपको फिर हातों से ऐसे चिलका उतार लें आसानी से उतर जाता है यह देखिए जैसे मैं उतार रही हूँ मैंने एक केले में 3-4 चीरे लगा लिए है और फिर उनको साइट से खोलते हुए ऐसे छिलका उतारा जितने भी केले की चिप्स बनाने हैं आपको मैंने 6 केले की चिप्स बनाए थे आपको जितने केले की चिप्स बनाने हैं सब के पहले छिलका उतार लें एक कढ़ाई में तेल गरम करें और चिप्स कटर से डायरेक्ट तेल में चिप्स काटते हुए डालें अब आधा कब पानी लें उसमें आधा नमक डालें आधी चम्मच हल्दी पाउडर और अच्छे से मिला लें इस घोल को करीब दो चम्मच हम इस कढ़ाई में डालेंगे जब यह पानी डालें तो अभी आप कल्ची ना चलाएं और थोड़ा दूर हो जाएं क्योंकि तेल में पानी डाला है तो तेल चटकता है और इसमें एक जाग आएगी अभी आप उसे हाथ ना लगाएं जब जाग शान्त हो जाती है बंद हो जाती है तब आप उसे हिलाएं अब चिप्स दोनों तरब से अच्छे करारे तल गए हैं अब आप इन्हें कल्ची से उतार लें चिप्स निकालें तेल पुरा निकाल दें और एक पेपर नैपकेन में आप उन्हें डालें जैसे एक्स्टा ओयल सोख लेगा इसी तरह आप बाकी सारे चिप्स बना सकते हैं एक साथ बहुत सारे चिप्स ना डाले थोड़े-थोड़े करके डालें वह आपस में चिप्केंगे भी नहीं और अच्छे से फ्राई होंगे और बीच में इसी तरह द करने हुए हैं आप देख रहे हैं एकदम फ्रेश हैं जब आपके सारे चिप्स बन जाए आप एक बाउल में आधा चम्मच चाट मसाला लें आधा चम्मच नमक लें आधी मिर्च चम्मच लाल मिर्च पाउडर सबको अच्छे से मिक्स करें और बहुत अच्छा टेस्ट आ इस प्रैंकिल करें अच्छे तरीके से मिला ले ताकि की सारे चिप्स में शाला इच्छे से पहुच जाए अचछ़ए इसमरा रहे गया वहां भी डालनें अच्छे से बूरे चिप्स में मसाला पहुच जाए अब इन्हें कुछ दे स्थंड़ होने दें रहे दें, ऑन एर टाइट बॉक्स लें उसमें चिप्स डालें और पैक करके रख दें जब बच्चों को देना है तो आप इन्हें दें आप चाय के साथ कॉफी के साथ शाम की हलकी भूप में खा सकते हैं टेस्टी क्रिस्पी बनाना चिप्स रेड़ी थाइंक यू